हेलो yourbooks, स्वागत है आप सभी का yourbooks चैनल में, जहां पर आप देख सकते हैं कंप्लीट बुक समरीज। हेलो दोस्तों, ये है dale carnegie की किताब how to win friends and influence people की समरी। किसी ने ठीक ही कहा हिया, किसी भी इंसान को प्रभावित कर उनसे काम निकलवाना एक कला होती है, और इस किताब में दिए गए उसूलों की मदद से आप इसी कला को सीखेंगे। इन उसूलों को जानकर न सिर्फ आप अपना आत्मविश्वास बढ़ा सकते हैं, बल्कि लोगों को सकारात्मक तरीके से प्रभावित करने का तरीका भी सीख सकते हैं। फिर चाहे आप एक विद्यार्थी हो, एक व्यापारी हो या फिर आप अपने दोस्तों के बीच मशहूर होना चाहते हो, थोड़ा सा समय देकर इन उसूलों का अभ्यास करते ही आप अपने आसपास के लोगों से अपना कोई भी काम आसानी से करवा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम उन फंडामेंटल टेक्निक्स की बात करते हैं जिनसे आप लोगों को आसानी से अपने वश में कर सकते हैं। उसूल वन, डोंट क्रिटिसाइज, कंडेम और कंप्लेन, यानी लोगों की कड़वे शब्दों में आलोचना, निंदा और शिकायत ना करें। उसूल एक हमसे ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति की आलोचना या निंदा करने से पहले हम उस व्यक्ति को समझने की कोशिश करें कि वो व्यक्ति इस तरह से बर्ताव क्यों करता है और इसके पीछे की वजह क्या है। सच मानिए, ये आलोचना और निंदा करने से ज्यादा फायदेमंद होगा, क्योंकि ऐसा करने से उस व्यक्ति के साथ साथ हम में भी सहनशील होने के भाव जागृत होते हैं। इस उसूल को खुद महान अब्राहम लिंकन ने भी अपनाया था। एक बार उन्होंने अपना अनुभव बांटते हुए कहा कि मैं पहले अपने विरोधियों की आम रूप से खूब आलोचना किया करता था, लेकिन एक बार एक विरोधी ने उनकी आलोचना से परेशान होकर उन्हें तलवार से मारने की धमकी दे डाली, जिसके बाद से ही अब्राहम लिंकन डर गए और उन्होंने किसी की भी सीधे तौर पर आलोचना करना छोड़ दिया। इतना ही नहीं, लिंकन खुद ये बात बताते हैं कि वो दूसरों को भी यही सलाह देने लगे कि सीधे तौर पर आलोचना करना नुकसानदायक हो सकता है, इसलिए हमेशा हमें सही ढंग से पेश आना चाहिए। उसूल two, give honest and sincere appreciation. Give honest and sincere appreciation. How to win friends and influence people book summary in Hindi, यानी पूरी ईमानदारी और अच्छी नीयत के साथ सामने वाले की प्रशंसा करें। एक ऐसा भी तरीका है जिससे हम किसी भी इंसान से कुछ भी करवा सकते हैं, और दूसरा उसूल यही सिखाता है कि किस तरह से हम ऐसा करने में कामयाब हो सकते हैं। अगर हम तहेदिल से और पूरी ईमानदारी के साथ किसी व्यक्ति की प्रशंसा करते हैं तो इसकी छाप उस व्यक्ति के दिलो दिमाग से जिंदगी भर नहीं छूटती।
वो हमेशा आपकी इस प्रशंसा को संजोए रखता है और ऐसे में ये लाजिमी हो जाता है कि वो आपकी कही हुई बात को माने और आपको पसंद करे। उदाहरण के लिए कंस्ट्रक्शन साइट के मैनेजर को एक बड़ी दिक्कत का सामना तब करना पड़ा जब मजदूर उनके सामने तो उनकी बात मानकर सेफ्टी हेड गियर, हेलमेट पहन लेते, लेकिन उनके जाते ही वो उस हेलमेट को निकाल देते। ऐसे में उस मैनेजर ने एक अलग तरीका अपनाया। उन्होंने इस बार बड़े ही प्यार से मजदूरों से कहा कि क्या उन्हें ये हेलमेट अच्छे नहीं लग रहे या फिर इनकी फिटिंग खराब है। अगर ऐसा नहीं है तो उन्हें ये हेलमेट्स पहनने चाहिए, क्योंकि ये उनकी सुरक्षा के लिए ही बने हैं। वो नहीं चाहते कि उनके कीमती मजदूरों को चोट लगे। ये सुनते ही मजदूरों ने उस वक्त से ही हेलमेट रोजाना पहनना शुरू कर दिया और उस मैनेजर का ये तरीका काम आया। उसूल तीन, किसी अन्य व्यक्ति के मन में उत्सुकता जागरूक करना यानी लोगों को सकारात्मक रूप से प्रेरित या प्रोत्साहित करना। इसका बड़ा साधारण सा उदाहरण है, जब आपके पास एक बहुत ही जबरदस्त आइडिया है तो लोगों को ये कभी ना सोचने दे कि वो आइडिया आपका है, बल्कि उसको बड़ी ही समझदारी से लोगों के दिमाग में घोल दो ताकि उनको लगे ये आइडिया सिर्फ आपका ही नहीं बल्कि उनका भी है। ऐसा करने से लोग इसे अपनी योजना समझकर और भी ज्यादा मददगार साबित होंगे। इस मनोवैज्ञानिक सोच का हम बड़ी आसानी से अपनी प्रोफेशनल जिंदगी में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेखक dale carnegie अपना ही एक अनुभव बांटते हुए बताते हैं कि एक बार Brooklyn Institute of Arts and Science में वो विद्यार्थियों के लिए बड़े ही सफल लेखकों को गेस्ट लेक्चर के लिए बुलाना चाहते थे। समस्या ये थी कि सभी लेखक बहुत व्यस्त थे, इसलिए डेल ने लगभग कुछ टाइम के लिए पहुंच गए और 150 विद्यार्थियों के साथ मिलकर एक खत लिखा और इन लेखकों को भेज दिया। इस खत को पढ़ते ही ये सभी वयस्क लेखक अपने अपने देश को छोड़कर ब्रुकलिन में भाषण देने के लिए पहुंच गए थे। आखिर उस खत में ऐसा क्या लिखा गया था? दरअसल डेल ने इसी उसूल का फायदा उठाया। उस खत पर सभी 150 विद्यार्थियों ने दस्तखत किए थे और उन लेखकों से विनती की कि अगर उनके जैसा महान लेखक अपना समय निकाल कर उन्हें सिखाएंगे तो ये उन विद्यार्थियों के लिए गर्व की बात होगी। भाई, ऐसा खत पढ़कर तो कोई भी पिघल जाएगा। तो ये थी अपने आसपास के लोगों को वश में करने की कुछ तरकीबें। अब हम उम्मीद करते हैं कि आप भी लोगों से डील करने वाली अपनी सोशल स्किल को मजबूत बना लेंगे। ये बात तो आप भी मानोगे कि कोई भी इंसान उस व्यक्ति का काम करता है या उस व्यक्ति की बात मानता है जिसे वो पसंद करते हो। तो फिर चलिए आप भी सुन लीजिए उन टेक्निक्स के बारे में जिसकी मदद से लोग आपको पसंद करने लगेंगे।
उसूल one become genuinely interested in other people. यानी सही मायनों में लोगों में अपनी दिलचस्पी दिखाना। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको पसंद करें और अगर आप सच्ची दोस्ती कायम करना चाहते हैं तो इस उसूल को हमेशा ध्यान में रखें। अगर हम किसी के सच्चे दोस्त बनना चाहते हैं तो हमें पूरी लगन से उनके लिए अपने वक्त के साथ साथ अपना मन भी इन्वेस्ट करना होगा और अपने स्वार्थ को परे रखना होगा। जिसका एक बहुत ही सही उदाहरण ये है कि जब हम किसी के साथ दोस्ती की शुरुआत करते हैं और अगर इसी शुरुआती समय में उसी की मातृभाषा बात करते हैं तो वो व्यक्ति हमें ज्यादा पसंद करता है। अब इससे हमारा मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप लोगों की हाँ में हाँ मिलाएं। उदाहरण के लिए किसी भी सफल बिजनेस इंटरव्यू का राज आखिर क्या हो सकता है? हार्वर्ड के भूतपूर्व प्रेसिडेंट डब्ल्यू एलियट के अनुसार सफल बिजनेस इंटरव्यू के पीछे कोई बड़ा राज नहीं है। यहाँ आपको बस एक ही चीज करनी होती है, और वो है सामने वाले इंसान को काफी बारीकी से सुनना, उनमें बड़ी दिलचस्पी दिखाना, क्योंकि आप अगर उन्हें अहमियत देते हो तो वो भी आपको जबरदस्त रिस्पॉन्स देने लगते हैं। उसूल दो, याद रखिए, किसी भी व्यक्ति के लिए उसका नाम सबसे महत्वपूर्ण होता है, चाहे वो किसी भी भाषा में लिया जाए, हर इंसान के लिए उसका अपना नाम सबसे ज्यादा जरूरी होता है। वरना ऐसे ही थोड़ी ना हर कोई अपने नाम को रोशन करना चाहता है। प्रसिद्ध लेखक शेक्सपियर ने बखूबी कहा है, व्हाट्स इन अ नेम, यानी नाम में क्या रखा है। लेकिन साहब शायद ये बात भूल गए कि हर इंसान के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होता है उसका नाम, क्योंकि नाम की वजह से ही हम एक दूसरे से अलग हैं। नाम हर इंसान की पहचान होती है और अगर हम किसी इंसान को उसके नाम से बुलाएं तो ये ज्यादा कारगर साबित होता है, और ये उसूल आप अपने से नीचे तबके के साथ आजमा कर देख सकते हैं, जैसे ड्राइवर, वेटर या चपरासी। अपना नाम सुनना हर किसी को पसंद होता है। उसूल तीन, दूसरे इंसान की रुचि की बातें करें। How to win friends and influence people book summary in Hindi. हम अगर किसी के साथ ज्यादा देर तक बिना बोर किए बातें करना चाहते हैं तो ये उसूल हमें याद रखना होगा कि हमें उस इंसान की रुचि की बातें करनी चाहिए। इससे आप दोनों की बातें और भी ज्यादा मजेदार हो जाएंगी और काफी देर तक चलेंगी। जैसे हम अगर किसी इंसान से पहली बार मिलते हैं और सिर्फ अपने बारे में ही बातें करते जाते हैं तो इससे उस इंसान की रुचि धीरे धीरे कम होती हुई नजर आएगी। लेकिन अगर हम उस इंसान के साथ उसकी रुचि की बातें करते हैं तो आपके साथ साथ उस इंसान को भी आपसे बात करने में मजा आएगा। अब जैसे कि विलियम लियोन जो कि एक साहित्य के प्रोफेसर है बताते हैं कि जब वो 10 साल के थे तो वो अपनी आंटी के यहाँ सप्ताहांत बिताया करते थे।
एक शाम एक मध्य उम्र के व्यक्ति उनकी आंटी से मिलने पहुँचे और कुछ समय उनकी आंटी के साथ बिताने के बाद उन्होंने अपना सारा ध्यान नन्हे विलियम पर लगाया। उस वक्त उन्हें बोट्स में काफी दिलचस्पी थी, इसलिए वो अतिथि भी उनसे बोट्स के ही बारे में बातें करने लगे। उन्हें उस आदमी से बात करने में काफी मजा आ रहा था, और जैसे ही वो वहाँ से चले गए नन्हे विलियम ने उनकी तारीफ अपनी आंटी से शुरू कर दिया। लेकिन वो तब चौंक गए जब उनकी आंटी ने उन्हें बताया कि वो आदमी न्यूयॉर्क में एक वकील थे और उन्हें दरअसल बोट्स में कोई रुचि नहीं थी, वो तो सिर्फ तुमसे बातें करना चाह रहे थे और तुम्हारी बातें वो इसलिए इतनी दिलचस्पी से सुन रहे थे क्योंकि वो एक बहुत ही भले व्यक्ति है। उसूल छह, लोगों को अहमियत दीजिए और उन्हें महसूस कराए कि वो खास है। जैसा कि हमने उसूल पाँच में बताया कि दूसरे इंसान की रुचि जागृत करना बहुत ज़रूरी होता है और ये मुमकिन हो पाता है उस इंसान की रुचि के बारे में बातें करने से, और अब इस उसूल से हमें ये पता चलता है कि उस इंसान को खास साबित करना भी उतना ही ज़रूरी है। ये बहुत ज़रूरी है कि हमारी बातों से दूसरे इंसान को ये लगने लगे कि वो हमारे लिए बहुत मायने रखता है। इससे आपके और उस इंसान के बीच के रिश्ते और भी गहरे होते चले जाएँगे। ये उसूल आपको इस छोटी सी कहानी से साफ समझ आ जाएगा। एक दिन डेविड अपने कुछ शराबी दोस्तों को देर रात एक पार्टी के बाद सुरक्षित अपनी कार में घर पहुँच रहे थे। लेकिन तभी साइन बोर्ड देखने के बावजूद डेविड ने जानबूझकर गलत मोड़ ले लिया और तभी उन्हें एक ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर ने रोक लिया। उन्होंने डेविड से पूछा, क्या तुम जानते हो मैंने तुम्हें क्यों रोका है? अब अगर इस स्थिति में डेविड बाकी लोगों की तरह ट्रैफिक पुलिस को एक रुखा जवाब देते तो वो फंस जाते, लेकिन डेविड ने बड़ी ही समझदारी और ईमानदारी से अपनी गलती मानी और साथ ही साथ ये भी कह दिया, मुझे माफ कर दीजिए सर, मैं जानता हूँ कि मैंने गलती की है और साइन बोर्ड देखने के बावजूद मैंने गलत मोड़ ले लिया। जो भी जुर्माना है मैं भरने के लिए तैयार हूँ। अपना फर्ज निभाने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। देश को आप जैसे पुलिस ऑफिसर की ही जरूरत है। अब ये सुनते ही मानो पुलिस ऑफिसर के कानों में डेविड ने शहद घोल दिया हो। उन्होंने न सिर्फ डेविड को माफ किया बल्कि उनका लाइसेंस लौटाकर शराबी दोस्तों को सही सलामत घर पहुँचाने की जिम्मेदारी पर शाबाशी भी दी और वहाँ से बिना जुर्माने के ही उन्हें जाने दिया। भाई वाह डेविड। तो देखा दोस्तों, इन सभी उसूलों को अब आप अच्छी तरह से जान चुके हो तो इनका अभ्यास कीजिए और देखिए कि किस तरह आपके आसपास के लोग आपको पसंद करने लगेंगे। How to win people to your way of thinking. लोगों को वश में करने और लोगों का पसंदीदा बनने के बाद अब हम जानेंगे कि अपनी सोच से लोगों को कैसे जीता जा सकता है।
उसूल एक एक ज़बरदस्त बहस को एक ही तरीके से जीता जा सकता है और वो है उसकी उपेक्षा करके। मीटिंग आखिरकार हम इस निश्चय पर आ चुके हैं कि दुनिया में किसी भी बहस का सबसे बढ़िया नतीजा पाने के लिए क्या करना चाहिए और वो है उस बहस को टाल देना। किसी भी बहस की उसी तरह टाल देना चाहिए जिस तरह हम किसी नशेड़ी या शराबी को टाल देते हैं। क्योंकि आमतौर पर कोई भी बहस एक ही नोट पर खत्म होती है और वो है असहमति। क्योंकि दस में से नौ लोग बहस के बाद इस बात पर और भी ज़्यादा यकीन करने लगते हैं कि उनका मानना और उनकी सोच सही है, और इससे आपस में और भी ज़्यादा मतभेद पैदा हो जाते हैं। इसलिए बेहतर यही है कि इससे बचा जाए। उसूल दो, दूसरों की सलाह की इज़्ज़त करो। ये कभी ना कहें कि तुम गलत हो। हम किसी की बुराई सीधे सीधे नहीं कर सकते। ऐसा करने से हम किसी को अपना दुश्मन खुद बना सकते हैं। क्योंकि बहुत कम लोग ऐसे हैं जो अपनी बुराई सुनना पसंद करते हैं। किसी को ये कहना कि वो गलत है उसे बुरा महसूस करने पर मजबूर कर सकता है, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि कैसे वो अपनी खामियों को दूर कर सकते हैं। उदाहरण के लिए सोचिए कि आप एक कंपनी के मैनेजर हैं और कंपनी में इंसेंटिव्स देने का एक नया सिस्टम लाना चाहते हैं। तो आप अपने सिस्टम को किस तरह पेश करेंगे? ज़्यादातर लोग ये बताते हैं कि करंट सिस्टम में कहाँ खामियाँ हैं और फिर अपने नए आइडिया को डिफेंड या प्रमोट करने में जुट जाते हैं। लेकिन ये एक गलत रास्ता है। मीटिंग में सबसे पहले ये पूछना ज़्यादा बेहतर रहेगा कि सभी के मुताबिक ऑनगोइंग सिस्टम में क्या क्या दिखते हैं। फिर अपने आइडियाज़ को सामने रखते हुए उनके विचार जाने। इस तरह से न सिर्फ़ आपके आइडिया को स्वीकार किया जाएगा, बल्कि उसमें सभी काफ़ी दिलचस्पी लेंगे। उसूल तीन, अगर आप गलत है तो तुरंत ही अपनी गलती को मानकर माफ़ी मांगे लेना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। जब हम किसी बात में सही होते हैं तो हमारे अंदर एक अलग ही आत्मविश्वास होता है जो हमारी बातों में और हमारे स्वभाव में साफ़ साफ़ देखा जा सकता है। लेकिन जब हम किसी बात में गलत होते हैं तो हमारा आत्मविश्वास गिर जाता है और साथ में हम अपना बचाव करने की भी कोशिश करते हैं। लेकिन हमें ये उसूल ध्यान में रखना होगा कि जब कभी हम गलत होते हैं तो हमें तुरंत ही उसे स्वीकार कर लेना चाहिए। ये बात हमारे पूर्वज हमेशा से ही कहते आ रहे हैं कि अपनी गलती मानने से कोई छोटा नहीं होता। और ये बात हमें ये उसूल भी सिखाती है कि हमें अपनी गलती को स्वीकार कर लेना चाहिए। क्योंकि गलती करने के बाद उसका बचाव करने से ज़्यादा फ़ायदेमंद ये है कि अपनी गलती को मुस्कुराहट के साथ मान ले। इसका सीधा उदाहरण लेखक dale carnegie ने अपनी निजी ज़िंदगी में हुए वाक्य को बांटते हुए इस किताब में बताया है।
डेल ने बताया कि वो अपने पालतू कुत्ते को घुमाने जंगल में ले जाते थे। क्योंकि जंगल के आसपास कोई भी नहीं होता था, इसलिए वो उसे जंजीर से नहीं बांधते थे। लेकिन एक दिन एक पुलिस इंस्पेक्टर ने उन्हें इस तरह देख लिया और लेखक को जमकर डांट लगाई, साथ ही साथ यह भी कह दिया कि अगली बार अगर उन्होंने उनके पालतू कुत्ते को खुले आम देखा तो वो उन्हें अदालत में ले जाएँगे। अब कुछ दिनों तक तो dale carnegie ने पुलिसमैन की बात मानकर अपने पालतू कुत्ते को जंजीर से बांधकर रखा ताकि आसपास के लोग और बाकी छोटे जानवर सुरक्षित रहे, लेकिन एक दिन फिर से डेल ने अपने कुत्ते को अपनी जंजीर से नहीं बांधा और इस बार दोबारा उसी इंस्पेक्टर ने डेल को देख लिया। लेकिन इससे पहले कि इंस्पेक्टर कुछ बोल पाते, लेखक डेल ने खुद ही अपनी गलती मानते हुए उसने कह दिया कि, माफ कीजिए, मैंने दोबारा आपकी बात नहीं मानी। मैं कितना गैर जिम्मेदार हूँ। ये सुनते ही पुलिस ऑफिसर पिघल गया। उन्होंने कहा, अरे कोई बात नहीं, इतने प्यारे कुत्ते को बांधने का आखिर किसका मन करेगा? लेकिन फिर भी डेल अपनी गलती के लिए माफी मांग रहे थे और पुलिस ऑफिसर ने उन्हें माफ कर दिया, वो भी बिना कुछ कहे। तो देखा दोस्तों, डेल की यही बात हमें सिखाती है कि अपनी गलती मान लेने से मसला आसान हो जाता है और हमें ज्यादा तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ता। उसूल आठ, सामने वाले व्यक्ति की सोच समझे। कई बार हमारी नज़रों में एक इंसान काफी गलत होता है, लेकिन हमारी सोच से ठीक पर उस इंसान के मन में ये भाव होते हैं कि वो बिल्कुल सही है। यही होती है अपनी अपनी सोच, जो जरूरी नहीं कि हम सब की एक जैसी हो। हमें अपने आप को उनकी जगह पर रखकर सोचने की कोशिश करनी चाहिए, तभी हम उन्हें बेहतर तरीके से समझने में कामयाब हो पाएंगे। और शायद इस कहानी से आप इस प्रिंसिपल को थोड़ा बेहतर समझ पाएंगे। श्रीमान कार्टर अपनी पत्नी को हमेशा एक बात के लिए ताने कसते थे कि आखिर वो सारा समय बगीचे में पौधों को संवारने में क्यों बिताती है। श्रीमान कार्टर की बातों से परेशान होने के बाद भी श्रीमती कार्टर उन्हें कुछ नहीं कहती, लेकिन एक लंबे समय के बाद सोच विचार कर आखिरकार श्री कार्टर को अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्हें पता चला कि उनकी पत्नी को बागवानी करना कितना पसंद था और ये कि उन्हीं की वजह से श्रीमान कार्टर का बगीचा सबसे बढ़िया था। लेकिन अपनी पत्नी की तारीफ करने के बजाय वो उन्हें डांटा करते। आखिरकार श्रीमान कार्टर ने बगीचे में व्यस्त अपनी पत्नी से माफी मांगी और उनकी तारीफ करते हुए उनके साथ बगीचे में समय भी बिताया। कुछ इस तरह श्रीमान कार्टर ने अपनी पत्नी के विचारों को समझा और अपनी जिंदगी बेहतर बनाई। उसूल दस, हमेशा एक अच्छे और नेक कारण को ध्यान में रखें। आमतौर पर लोग दो तरीके से प्रतिक्रिया देते हैं, एक जो उनका मन कहता है और दूसरा जो उन्हें ठीक लगता है।
इन दोनों बातों में फर्क है। लोगों का उस रास्ते को चुनना ज्यादा आसान होता है जो उन्हें सही लगे। लेकिन असलियत में एक अच्छा इंसान हमेशा इस बात का ख्याल रखता है कि उसके किसी भी बर्ताव से लोगों पर क्या असर होगा। यानी वो अपने इस महान लक्ष्य को कभी नहीं भूलता, और यही बात जाहिर तौर पर उसके लिए फायदेमंद होती है। उसूल 11, अपने सभी आइडियाज को बड़े ही जबरदस्त तरीके से पेश करें। How to win friends and influence people book summary in Hindi. कई बार सिर्फ सच कहना ही काफी नहीं होता। आपको सच के साथ थोड़ा बहुत मसाला भी लगाना होता है और अपने सच को या अपनी सोच और भी ज्यादा मजेदार बनाना पड़ता है। आपको किसी शोमैन की तरह बड़े ही नाटकीय ढंग से अपने आप को पेश करना होता है। उसके बाद ही आप ध्यान आकर्षित कर सकते हैं। कई बार हम कुछ बातों को समझाने के लिए अलग अलग तरह की रणनीति अपनाते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि साफ लफ्जों में कहना काफी नहीं होगा। जैसे हम फिल्मों में देखते हैं, कोई कितनी भी साधारण सी सच्ची कहानी क्यों न हो, लेकिन फिल्मकार को उसे अपने दर्शक तक पहुंचाने के लिए नाटकीय रूप अपनाना पड़ता है। ठीक उसी तरह हमें अपनी सोच को नाटकीय रूप देना जरूरी हो जाता है। ऐसा ही कुछ किया इंडियाना की कैथरीन विलियम ने, जिन्हें अपनी नौकरी में कुछ दिक्कत हो रही थी और वो ये समस्या अपने बॉस के साथ बांटना चाह रही थी, लेकिन ऐसा नहीं पाया। उनके बॉस अपनी व्यस्त दिनचर्या की वजह से उनसे अपनी मीटिंग को टाल रहे थे और न ही उनकी सेक्रेटरी ठीक से जवाब दे रही थी। एक हफ्ता यूं ही बीतने वाला था और कैथरीन को जवाब चाहिए था। आखिरकार उन्होंने अपने बॉस को एक नोट लिखा जिसके अंदर एक औपचारिक पत्र भी था। मैं जानती हूं आप कितने व्यस्त होंगे अपने शेड्यूल की वजह से, लेकिन कृपया आप मुझे इस फॉर्म में दो रिक्त स्थानों को भरकर मुझे दे दीजिए। पहला कि आप मुझे किस तारीख पर मिल रहे हैं और दूसरा कि आप मुझे अपना कितना समय देंगे। ये देखते ही कैथरीन के बॉस प्रभावित हुए और उन्होंने कैथरीन के साथ तुरंत ही मीटिंग की, जिसके बाद आखिरकार उनकी समस्या दूर हुई। उसूल 12, लोगों को सकारात्मक रूप से चैलेंज करें ताकि वो अपना बेहतरीन कर पाए। एक बहुत बड़े बिहेवियरल साइंटिस्ट फ्रेडरिक ने अपनी सालों की रिसर्च से ये जानने की कोशिश की है कि एक छोटे से कारखाने में काम करने वाले मजदूर से लेकर एक बड़ी कंपनी के सीनियर एग्जीक्यूटिव तक के लिए मोटिवेटिंग फैक्टर क्या होता है। फ्रेडरिक ने हजारों मजदूरों से ये जानने की कोशिश की उन्हें प्रोत्साहन कहाँ से मिलता है, जिसमें उन्होंने तीन चीजों का जिक्र भी किया।
तनख्वाह, आरामदायक काम करने की जगह या फिर कुछ और। जब इस रिसर्च के परिणाम सामने आए तो वो फ्रेडरिक को चौंकाने वाले थे, क्योंकि परिणाम ही कुछ ऐसे थे। दरअसल लोगों को सबसे ज्यादा खुद उनके काम ने ही प्रोत्साहित किया था, जिससे ये साफ हो गया था कि ज्यादा तनख्वाह और अच्छी वर्किंग एनवायरनमेंट से ज्यादा लोगों को उनके काम ने प्रभावित किया था। इससे ये साफ होता है कि अगर किसी का काम ही मजेदार हो और रुचिकर हो तो लोग और भी मन लगाकर काम करते हैं और उन्हें किसी और चीज की जरूरत नहीं पड़ती प्रोत्साहित होने के लिए। और साथ ही साथ अपने आप को और ज्यादा निखारने के लिए लोग खुद मेहनत करते हैं ताकि वो मुकाबले में भी बने रहे और अपने आप को और निखार सके। क्योंकि जहां बात चैलेंज की आती है तो लोग चैलेंज में बने रहने को और अपने आप को साबित करने के लिए जी जान से मेहनत करते हैं। एक लीडर बनना एक बड़ी खासियत है होती है, जिसकी समझ की हर व्यक्ति को जरूरत है। तो चलिए जानते हैं कि लोगों को बिना भड़काए या नाराज किए हम किस तरह बदल सकते हैं। उसूल एक, पूरी ईमानदारी के साथ लोगों की तारीफ करें। तारीफ और प्रशंसा के साथ अगर हम अपने दिन की शुरुआत करते हैं तो इससे हम किसी भी इंसान के बर्ताव में अलग ही चमक देखते हैं। जैसे हम अपने ऑफिस में सुबह सुबह जाते हैं और अपने सहकर्मियों से मिलते हैं और अगर उनके साथ बड़ी ही गर्मजोशी के साथ मिलना होता है तो फिर दिन भर आपके साथ साथ उनका मूड भी ठीक बना रहता है। अगर हम किसी की तारीफ में कुछ बात करते हैं तो ये बात काफी लंबे अरसे तक याद रहती है और इससे आपके और उस इंसान के रिश्ते को और भी ज्यादा मजबूती देती है। उदाहरण के तौर पर अगर आप किसी से पहली बार मिल रहे हैं और आपको ये नहीं पता कि उनसे बात कैसे करें या किस विषय में करे, तो सबसे पहले तो आपको उस इंसान को ध्यान से देखने के बाद उनकी किसी खास चीज या काम की तारीफ करनी चाहिए। ऐसा करने से वो इंसान न सिर्फ आपके साथ सहज महसूस करने लगता है बल्कि आपको पसंद भी कर लेता है। यानी एक तीर से दो निशाने। उसूल दो, गलतियां सबसे होती है, आप उनकी गलतियां बताओ लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से जिससे कि उन्हें बुरा ना लगे। मुश्किलें तब बढ़ जाती है जब हमें किसी को उनकी खामियां बतानी हो या फिर जब हमें किसी की आलोचना करनी हो। इस उसूल से हम ये सीखते हैं कि जब कभी हमें ऐसा करना हो तो ये बात हमेशा याद रखें कि किसी भी इंसान की आलोचना करने से पहले उनकी तारीफ करना जरूरी है। उस इंसान को पहले ये बताएं कि उसकी खूबियां क्या है। ऐसा करने से वो इंसान कम बुरा मानता है। अगर हम किसी की बुराई या उसकी खामियां सीधा सीधा बताते हैं तो ऐसे में उसका बुरा मानने की संभावना बढ़ जाती है।
मसलन, जॉन अपनी स्टील की कंपनीज में से एक के पास से गुजर रहे थे, और तभी उन्होंने वहाँ कुछ मजदूरों को नो स्मोकिंग बोर्ड के ठीक नीचे धूम्रपान करते देखा। लेकिन जॉन ने उन्हें सीधे सीधे डांटने के बजाय उन मजदूरों को एक एक सिगार पकड़ा दी और कहा, मुझे अच्छा लगेगा अगर आप सभी ये सिगार पिए लेकिन बाहर जाकर। उन मजदूरों को समझ आ गया था कि उनकी गलती क्या थी। भाई, ऐसे इंसान को आखिर कौन नहीं पसंद करेगा? उसूल चार, सीधे सीधे आदेश देने से बेहतर है कि सवाल पूछे जाए। Ask question how to win friends and influence people book summary in Hindi. अगर वाकई में हम चाहते हैं कि अपनी एक अलग पहचान बनाए और लोगों के बीच अपने आप को भीड़ में सबसे अलग दिखाना चाहते हैं तो ये उसूल बहुत ज़्यादा मायने रखता है। क्योंकि इस उसूल की मदद से हम ये सीख सकते हैं कि किस तरह से हम अपने आप को एक लीडर के तौर पर उभार सकते हैं। इसमें सबसे अहम बात यह है कि हम किसी को सीधे आदेश देने से बेहतर उनसे सवाल कर सकते हैं। जैसे कि इस उदाहरण के लिए, एक बार एक छोटी सी फैक्ट्री के मैनेजर को इस बात की चिंता सता रही थी कि वो और उनकी फैक्ट्री में काम करने वाले कर्मचारी वक्त पर अपने ग्राहकों के ऑर्डर्स को पूरा कैसे करेंगे। तो ऐसे नाजुक वक्त पर उस मैनेजर ने अपने कर्मचारियों को ज्यादा मेहनत के साथ काम करने का आदेश देने के बजाय सभी कर्मचारियों को बुलाया और उनसे मीटिंग की और सभी से कुछ सवाल किए, जिसके बाद जो परिणाम सामने आया वो वाकई काबिले तारीफ था। मैनेजर ने कर्मचारियों से सवाल किया, हम इस ऑर्डर को किस तरह से संभाल सकते हैं? इसके बाद मैनेजर ने कुछ और सवाल किए जैसे, क्या कोई कुछ सुझाव दे सकता है कि इस ऑर्डर को इस ऑर्डर को कैसे पूरा किया जा सकता है? क्या कोई तरीका है जिससे हम समय को मैनेज कर ऑर्डर को पूरा करें? अब एक के बाद एक सभी कर्मचारियों से अलग अलग तरह के सुझाव आने शुरू हो गए, जिससे काम को पूरा करने में काफी ज्यादा आसानी हुई। जहां पहले ऑर्डर को पूरा करने की चिंता सिर्फ मैनेजर को थी, अब वहां सब कर्मचारियों ने मिलकर इस जिम्मेदारी को अपना बना लिया था और सभी का रवैया हम मिलकर ये पूरा कर सकते हैं में बदल गया था, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। तो ऑर्डर को समय पर पूरा कर लिया गया। अब इसमें समझने वाली बात यह है कि अगर मैनेजर ने शुरुआत में ही अपने कर्मचारियों को आदेश दिया होता कि काम को किसी भी हाल में समय पर पूरा करना है तो शायद ऐसा कर पाना मुमकिन नहीं होता। लेकिन मैनेजर ने समझदारी दिखाते हुए अपने कर्मचारियों से मीटिंग कर कुछ सवाल किए और नतीजा सामने था। इसी तरह से आप भी इस उसूल को अपनाते हुए लीडर बनने की एक अहम खासियत को अपने अंदर पैदा कर सकते हैं। उसूल पाँच, दूसरों का आत्मसम्मान बढ़ाना। अगर कोई इंसान कभी अपनी ही नज़रों से गिर जाता है तो ये उस इंसान के लिए सबसे ज्यादा निराशाजनक होता है और इससे बाहर निकलने के लिए उस इंसान को काफी समय लगता है।
किसी इंसान को छोटा महसूस कराना उस इंसान का आत्मविश्वास तहस नहस करने जैसा है। क्योंकि आखिर में किसी इंसान के लिए ये मायने नहीं रखता कि कौन उसके बारे में क्या सोचता है, बल्कि हर इंसान के लिए ये ज़्यादा ज़रूरी है कि वो खुद अपने बारे में क्या सोचता है। मसलन एक दस साल के बच्चे को गाने का शौक था, लेकिन उसकी अध्यापक ये कहकर उसे डिमोटिवेट कर देते हैं कि उसे गाना नहीं गाना चाहिए क्योंकि उसकी आवाज़ भद्दी है। पर उस दस साल के बच्चे की माँ हार नहीं मानती। वो उसे प्रोत्साहित करती है, उसकी हर कोशिश पर उसे शाबाशी देती है। ये वही बच्चा था जो एक दिन ओपेरा सिंगिंग का बादशाह कहलाया गया, जिसका नाम था एनरिको कारुसो। उसूल छह, एक छोटा सा सुधार भी तारीफ का हकदार है। इस उसूल को असल जिंदगी में ढालने से आप किसी इंसान को सिर्फ सुधार ही नहीं कर सकते, बल्कि उस इंसान को पूरी तरह से बदल सकते हैं, उस इंसान का पूरा कायाकल्प कर सकते हैं, और इसकी शुरुआत होती है एक बेहद छोटे से सुधार और उसकी सराहना से। अगर हम किसी इंसान की खूबियों को भांप कर उसकी सराहना करते हैं तो ये काफी हद तक उस इंसान के लिए और भी ज्यादा सुधार में मदद करता है। एक बात समझना बहुत जरूरी है, आलोचन यानी क्रिटिज्म से ज्यादा लोग अपनी सराहना से प्रभावित होते हैं, क्योंकि उनमें वो विश्वास जगता है कि वो वाकई में ऐसा कर सकते हैं। टॉमी नाम के स्कूल के सबसे शरारती विद्यार्थी को इसी उसूल की मदद से चार टी एच ग्रेड की अध्यापिका श्रीमती होप्सकिन ने सुधारा। कक्षा के पहले ही दिन श्रीमती होप्सकिन ने सभी बच्चों की तारीफ की और जैसे ही टॉमी की बारी आई, श्रीमती होप्सकिन ने टॉमी से कहा, टॉमी तुम एक पैदाइशी लीडर हो और तुम ही इस कक्षा को सबसे अच्छी कक्षा बनाने में इस साल मेरी मदद करोगे। उस वक्त से ही टॉमी मानो बदल ही गया हो। हर सुधार के साथ वो एक बेहतर विद्यार्थी बनता जा रहा था, जिसका सारा श्रेय जाता है श्रीमती होप्सकिन को। उसूल सात, लोगों को प्रोत्साहित करे, उन्हें प्रेरित करे। अगर आप किसी से सीधा सीधा ये कहते हैं कि उनमें काम करने की क्षमता नहीं है और ना ही आपको उन पर भरोसा है, तो आप उस इंसान में कभी सुधार नहीं देखेंगे, क्योंकि आप खुद ऐसा कहकर सारी संभावनाओं का गला घोंट देंगे। लेकिन अगर उस स्नान को ये दर्शाते हैं कि आप उन पर पूरा भरोसा करते हैं और आपको ये विश्वास है कि वो अपने आप को सुधार भी सकते हैं, तो आप उस इंसान में गजब का बदलाव देखेंगे, क्योंकि वो इंसान पहले ये मानने पर मजबूर हो जाएगा कि वाकई में उसमें कुछ काबिलियत है और दूसरा वो पूरी कोशिश में जुट जाएगा कि वो आपको निराश ना करे। स्टोर के मालिक श्रीमान गोम्स ने ये बताया कि उनके स्टोर में एक ऐसा ही कर्मचारी था जो कभी भी प्राइस टैगिंग का काम ठीक से नहीं करता था, जिस वजह से काफी ज्यादा उलझन होती थी और ग्राहकों की शिकायतें भी काफी बढ़ जाती।
जब बार बार बताने पर भी उस कर्मचारी पर कोई असर नहीं हुआ तो एक दिन श्रीमान गोम्स ने उसे केबिन में बुलाकर पूरे स्टोर की प्राइस टैगिंग का सुपरवाइजर बना दिया। अब भले ही ये आपको बचकाना लगे, लेकिन उस कर्मचारी ने उसके बाद जबरदस्त सुधार दिखाया और अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाया भी। तो देखा आपने कि किस तरह किसी को प्रेरित करने का ये एक कारगर तरीका है जिससे आपके भीतर लीडरशिप का गुण और भी ज्यादा निखर कर सामने आता है। उसूल नौ, ध्यान रहे, कोई भी व्यक्ति जब आपके कहे हुए काम को करे तो खुश होकर करे और पूरा मन से करे। अगर आपको किसी से कोई काम करवाना है तो आप अपने काम को पहले उसकी मर्जी से करवाएं और ध्यान रखें कि उसे ये काम करने में खुशी हो। इस किताब के लेखक dale carnegie खुद इस बात को मानते हैं। एक बयान में उन्होंने कहा था, इस बात में दो राय नहीं कि इंसान सही अप्रोच और सही नीयत से अपने आसपास के लोगों को बड़ी ही आसानी से प्रभावित कर सकता है और ढेर सारे दोस्त भी बना सकता है। लेकिन किसी भी इंसान से उसकी मर्जी के खिलाफ अपना काम निकलवाना किसी भी अच्छे इंसान की पहचान बिल्कुल नहीं है। तो दोस्तों, ये मानना एक हद तक गलत होगा का इन सभी उसूलों और अप्रोच को आजमाने के बाद आपको वही परिणाम मिलेगा जिसकी आप कामना करते हैं, क्योंकि आप ये कभी माप नहीं सकते कि कौन इंसान किस तरह का बर्ताव करेगा, क्योंकि हर इंसान अपने आप में अलग है। लेकिन ज्यादातर लोगों के अनुभवों को ध्यान में रखकर ये कहना भी गलत नहीं होगा कि आप इन सभी उसूलों और अपनी इस अप्रोच से लोगों के हाव भाव में बदलाव ला सकते हैं। अगर आप इन सभी उसूलों का प्रयोग करने में 10% भी कामयाब होते हैं तो आप एक बहुत अच्छे लीडर बन सकते हैं। दोस्तों, इस किताब में और भी ऐसे उसूल हैं और हम आपको रेकमेंड करते हैं कि आप ये पूरी किताब जरूर पढ़ें। दोस्तों, अगर आपको आज का हमारा ये article how to win friends and influence people book summary in Hindi अच्छा लगा तो आप इस article how to win friends and influence people book summary in Hindi को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए दिल से धन्यवाद। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग बुक समरीज और नॉलेज से भरे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल yourbooks को सब्सक्राइब करें। अगर आप अपनी किसी पसंदीदा बुक की समरी सुनना चाहते हैं तो उस बुक का नाम हमें जरूर बताएं। मैं जल्द ही आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आऊंगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका समय शुभ हो।